नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी। आज हम बात करेंगे भारत की दूसरी परमाणु पनडुब्बी INS Arighaat के बारे में। INS Arighaat जो कि भारत के indian navy में एक ऐसे सिचुएशन पे हमें लाके खड़ा कर चुकी है जब हम चाइना और पाकिस्तान से ऑलरेडी हॉर्न्स लॉक कर रहे हैं एलएसी और एलओसी पे, और अब हमें नेवी स्ट्रॉन्ग या नेवी स्ट्रेंथन करनी है, तो INS Arighaat हमें वहीं पे हेल्प करेंगे। चलिए इसके बारे में जानते हैं। देखो, हाल ही में भारत की दूसरी परमाणु पनडुब्बी अरिघात को विशाखापट्टनम में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। पिछले पिछले कुछ महीनों में इस पनडुब्बी का व्यापक प्रशिक्षण भी, माफ कीजिएगा, परीक्षण किया गया था। अगर अरिघात के बारे में बात करें, ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये दूसरी पनडुब्बी है, पहली कौन सी है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अरिघात को नेवी को सौंपते हुए रक्षा मंत्री ने कहा कि अरिघात भारत के न्यूक्लियर ट्रायड, परमाणु प्रतिरोधक क्षमता और क्षेत्र में रणनीतिक संतुलन बनाने में मददगार होगी। कमीशनिंग में नौसेना प्रमुख एडमिरल दिनेश त्रिपाठी, भारतीय रणनीतिक कमान के प्रमुख सूरज बेरी और डीआरडीओ के शीर्ष अधिकारी भी शामिल हुए। INS Arighaat भारत की रणनीतिक कमान के तहत काम करेगी या आईएनएस अरिहंत का अपग्रेडेड वर्जन है। तो अगर पूछा जाए कि क्या ये किसी का अपग्रेडेड वर्जन है तो याद रखना है कि ये आईएनएस अरिहंत का अपग्रेडेड वर्जन है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। इसे विशाखापट्टनम में भारतीय नौसेना के शिप बिल्डिंग सेंटर ने बनाया था। अरिहंत की तरह की अरिघात भी 750 किलोमीटर की रेंज वाली 15 मिसाइलें होंगी। तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि ये न्यूक्लियर सबमरीन का ये मतलब नहीं है कि इसमें न्यूक्लियर बम या न्यूक्लियर वेपन्स हम लगा के भेज रहे हैं। न्यूक्लियर सबमरीन का ये है कि इसका जो फ्यूल सिस्टम है वो न्यूक्लियर रिएक्टर से बना है, यानी कि एक पनडुब्बी जो न्यूक्लियर रिएक्टर को अपना फ्यूल बनाती है वो लंबे समय तक पानी के नीचे रह सकती है और लंबे समय तक ये काम कर सकती है इन ऑर्डर टू इंश्योर कि ये बार-बार ऊपर अगर आएगी, ऑक्सीजन बार-बार ऊपर आएगी, वापस से अपने आप को रिफ्रेश करने के लिए उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है इसको। तो यहाँ पे अगर न्यूक्लियर प्रोपल्शन सिस्टम यूज़ किया जाएगा तो लंबे समय तक नीचे रहेगी, साथ ही साथ नीचे रहने के साथ साथ ये रेडार से भी बाहर रहती है, ठीक है। इस सबमरीन का वजन 6000 टन है। इसके अलावा अगर बात करें सबमरीन की लंबाई 111.6 मीटर है, इसकी गहराई 9.5 मीटर है। स्पीड ये क्या चलती है समुद्र की सतह पर 12 से 15 समुद्री मील प्रति घंटा। पानी के अंदर ये 24 समुद्री मील या घंटा चल सकती है। चौड़ाई इसकी 11 मीटर है, ये चौड़ा भी है। चलिए, यह परमाणु ऊर्जा चलित चालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है, यानी कि जो ये मिसाइल्स कैरी करेगी वो बैलिस्टिक मिसाइल है, ये फटने वाली मिसाइल है, विस्फोटक मिसाइल है। तो अगर कल के दिन हम टेरिटोरियली यानी कि भारत के टेरिटरी को कोई खतरा होगा तो यहाँ पे पनडुब्बियाँ क्या कर सकती हैं, पनडुब्बियाँ ईजिली यहाँ से लॉन्च कर सकती हैं अलग अलग मिसाइल्स दूसरी कंट्रीज पे जो हमारे ऊपर हमला कर रही हैं। तो इसी के लिए हमें जानना है कि इसके पास बैलिस्टिक मिसाइल होगी। इसका निर्माण विशाखापट्टनम स्थित भारतीय नौसेना के जहाज निर्माण केंद्र में किया गया है। इसकी लंबाई 111.6 मीटर है, चौड़ाई 11 मीटर है और विस्थापन 6000 टन है। इसमें एक साथ ब्लेड वाला प्रोपेलर होगा जो कि दबाव युक्त, माफ कीजिएगा, दबाव युक्त जल रिएक्टर द्वारा संचालित होगा। इसको सतह पे या सतह पर 22 से 28 किलोमीटर प्रति घंटा एवं पानी के अंदर 44 किलोमीटर प्रति घंटे की गति, गति से चलती है। या टॉर्पीडो, बारूदी सुरंगें और परमाणु हथियार भी ले जा सकती है। ठीक है, तो ये इतनी सारी चीज़ें कैरी कर सकती हैं। इसके अलावा अगर बात करें INS Arighaat क्यों इतना ज़रूरी है, देखो इसका जल वातावरण से नौसेना की परमाणु हमला करने की क्षमता में वृद्धि होगी। परमाणु क्षमता वाली अग्नि टू, अग्नि फोर, अग्नि फाइव मिसाइलों को ज़मीन से दागा जा सकता है। भारतीय वायुसेना के जो लड़ाकू विमान हैं जैसे कि राफेल, एस यू थर्टी एम के आई, साथ ही साथ मिराज टू थाउजेंड परमाणु हथियार, ये भी ये कैरी कर सकती है। प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ सकता है कि क्या क्या कैरी कर सकती है। इसके अलावा परमाणु ऊर्जा से चलने वाली अरिघात को स्वदेश निर्मित के फिफ्टीन मिसाइलों से लैस किया जाएगा, जिनकी मारक क्षमता 700 किलोमीटर से अधिक होती है। अरिहंत की तरह अरिघात को भी तिरासी मेगावाट के दबाव वाले हल्के पानी के परमाणु रिएक्टरों द्वारा संचालित किया जाएगा, जो इसके पारंपरिक डीजल इलेक्ट्रॉनिक पनडुब्बियों की तुलना में बहुत लंबे समय तक पानी भी पानी में डूबे रहने और बिना पहचान रखने की अनुमति देता है। ठीक है, तो इतनी सारी इसकी अलग-अलग खूबियां हैं। अरिहंत की बात करते हैं। अरिहंत को जुलाई 2009 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, अरिहंत को जुलाई 2009 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, इसके अलावा इस पर के फिफ्टीन या फिर बी ओ शॉर्ट रेंज की पंद्रह मिसाइलें तैनात हैं। ये 700 किलोमीटर तक टारगेट हिट कर सकती हैं। चार मीडियम रेंज की के फोर बैलिस्टिक मिसाइलों से भी ये लैस हैं। इनकी रेंज पैंतीस सौ किलोमीटर तक है, मतलब अगर ये पैंतीस सौ किलोमीटर दूर से किसी के ऊपर मिसाइल फेंके तो वहां तक पहुंच जाएगी। ठीक है, INS Arighaat के बारे में बात करें, एस थ्री ये लॉन्च डेट इसकी नवंबर 2017 थी अरिघात की, आ, पहले वाले। आ, इस पर के फिफ्टीन या B O five short range की चौबीस मिसाइलें तैनात हैं। ये 700 किलोमीटर तक टारगेट हिट कर सकती हैं। आठ मीडियम रेंज की के फोर बैलिस्टिक मिसाइलों से भी लैस है। इनकी रेंज 3500 किलोमीटर तक है। एस फोर इसको 2021 में लाया गया था और ये भी उसी के रेंज में आती है। अरिघात की बात, अरिहंत की बात करते हैं, अरिघात की बात तो कर ही ली। भारत के परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बी परियोजना तीन दशक से पहले शुरू की गई थी, मतलब तीन दशक से, दशक से भी पहले शुरू हो चुकी थी, जिसमें रूस की मदद से ली गई निजी कंपनियों और रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन दोनों को ही शामिल किया गया था।
अरिहंत को 2009 में लॉन्च किया गया था और 2016 में इसे नौसेना में शामिल किया गया, जो कि इससे पहले परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बी थी। परमाणु ऊर्जा का उपयोग अगर आप कहीं करेंगे तो ये समझ जाइएगा कि आप इनविंसिबल हो जाते हैं, चाहे वो देश की बिजली विद्युत उत्सर्जन के लिए हो या फिर किसी और के लिए हो। INS Arihant ने 2018 में अपना पहला निवारक गति, निवारक गश्ती की थी। इस प्रकार भारत की परमाणु त्रिभुज की स्थापना हुई। अक्टूबर 2022 में रक्षा मंत्रालय ने अरिहंत द्वारा बंगाल की खाड़ी में पनडुब्बी को पनडुब्बी से प्रक्षेपित बैलिस्टिक मिसाइल के बहुत उच्च सटीकता के साथ सफल प्रक्षेपण की घोषणा की थी। अभी दुनिया भर में अगर बात करें कितने ट्रायड देश हैं, ट्रायड मतलब जहां पे आर्मी, नेवी और साथ ही साथ एयरफोर्स न्यूक्लियर मिसाइल्स या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी यूज़ कर रही हैं, उसे ट्रायड कहते हैं। तो अगर अगर बात करें तो सिर्फ छः ही देश हैं ऐसे। INS Arighaat समुद्र के अंदर मिसाइल अटैक करने में उसी तरह सक्षम है जिस तरह अरिहंत ने 14 अक्टूबर 2022 को टेस्टिंग की थी। तब अरिहंत से के फिफ्टीन एस एल बी एम की सफल टेस्टिंग की गई थी। इसी के साथ भारत, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और और चीन के अलावा दुनिया का छठा न्यूक्लियर ट्रायड देश बनाया गया था। ठीक है, भारत समेत दुनिया के छह देशों की सबसे ताकतवर S L B M missile कौन कौन सी है? एक तो अमेरिका की है ट्राइडेंट डी फाइव, ये बारह हज़ार किलोमीटर की रेंज तक चलती है। फ्रांस की बात करें एम फिफ्टी वन है, दस हज़ार किलोमीटर की रेंज तक की चलती है। रूस की बात करते हैं तो R twenty nine R M U Sineva है, तिरसठ तिरासी सौ किलोमीटर की रेंज तक चलती है। भारत की बात करें के फिफ्टीन है, फिफ्टीन हंड्रेड किलोमीटर की रेंज तक चलती है और के फोर जो है पैंतीस सौ किलोमीटर की रेंज है। ब्रिटेन ट्राइडेंट डी फाइव बारह हज़ार किलोमीटर की रेंज है और चीन जे एल टू आठ हज़ार किलोमीटर की रेंज है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। न्यूक्लियर ट्रायड एक तीन पक्षीय मिलिट्री एयरफोर्स स्ट्रक्चर है जिसमें air force three structured forces हैं, जिसमें मिलिट्री यानी कि आर्मी एयरफोर्स बेसिकली आपकी, फिर उसके बाद एयरफोर्स और उसके बाद नेवी, ये तीनों इकट्ठे आती हैं। तो या ये याद रखिएगा, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, ये तीनों आ सकती हैं। इसमें धरती से प्रक्षेपित परमाणु मिसाइल, परमाणु मिसाइल से लैस पनडुब्बियां एवं परमाणु बम और मिसाइलों से लैस सामरिक विमान शामिल हैं। अरिहंत और अरिघात से बड़ी दो परमाणु बैलिस्टिक पनडुब्बियां वर्तमान में बनाई जा रही है। इनकी क्षमता लगभग सात हजार टन है। इन दो पनडुब्बियों में से पहली को 2021 में लॉन्च किया जाएगा और परीक्षण लंबित रहने के कारण उसे कमीशनिंग का भी इंतजार है। दूसरी एक अलग वर्गीकृत परियोजना के हिस्से के रूप में अभी काम कर रही है। तुलना में संयुक्त राज्य अमेरिका के पास चौदह ओहिया श्रेणी की एसएसबीएन और तिरपन तीव्र गति से हमला करने वाली पनडुब्बियां शामिल हैं। चीन के पास बारह परमाणु पनडुब्बियां, हमारे पास अभी बस दो ही हैं। इसके अलावा इसमें से छह परमाणु ऊर्जा से चलने वाली हमलावर पनडुब्बियां हैं। भारतीय नौसेना के पास सोलह पारंपरिक पनडुब्बियां भी हैं। सात किलो श्रेणी, चार शिशुमार श्रेणी और पांच फ्रांसीसी स्कॉर्पियन श्रेणी की हमलावर पनडुब्बियां भी हैं, यानी कि अटैक सबमरीन है, दूसरे पनडुब्बी को अटैक करके डुबा सकती है। इसके अलावा भारत ने उन्नीस सौ अस्सी के दशक के मध्य से यूएसएसआर द्वारा विकसित डीजल इलेक्ट्रिक किलो क्लास पनडुब्बियों को भी खरीदा था। इन नावों का जीवन काल लगभग तीस वर्ष है और आधुनिक उपकरणों के साथ रेट्रोफिटिंग के बाद ये कुछ अधिक समय तक काम कर सकती हैं। शिशुमार श्रेणी की जो पनडुब्बियां हैं उनका विकास जर्मन यार्ड हावलसर्वक ड्यूश वेर्फ्ट, यानी कि एक जर्मन नाम है, इनके द्वारा किया गया था। बाद में इनका निर्माण भारत में किया गया था तथा इन्हें उन्नीस सौ अस्सी के दशक में कमीशन भी किया गया था, उससे कमीशन होके चली आ रही हैं। कल, कलवरी श्रेणी की पनडुब्बियां का निर्माण भारत में मझगांव डॉक लिमिटेड में फ्रांस के नौसेना समूह के साथ साझेदारी में किया गया था। तो मझगांव, विशाखापट्टनम, ये दोनों मेन ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे हम बेसिकली अपनी नेवल स्ट्रेंथ को बढ़ाते हैं मैन्युफैक्चर कर करके। इनमें से पहली पनडुब्बी आईएनएस कलवरी को दो हज़ार सत्रह में कमीशन किया गया था। उसके बाद कई अन्य जहाज़ों को भी इसमें शामिल किया गया है। चलो इससे संबंधित एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन देख लेते हैं। INS Arighaat के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह परमाणु ऊर्जा चालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है। इसमें एक साथ ब्लेड वाला प्रोपेलर होगा जो दबाव युक्त जल रिएक्टर द्वारा संचालित होगा। तो आपको बताना होगा इसमें से कौन सा कथन सत्य है। So thank you so much everyone, stay updated.